चालो, स्टाट करें, क्वेशन नम्बर आए हम सेवन पे, क्वेशन एथ वंस अगें मैंने होमबक में दिया है, प्राइट आउट, अगर प्रॉब्लम होती है तो लट में नो, ठीक है लेकिन होना नहीं चाहिए, जल्दी से क्वेशन एथ डिसकर्स कर ले थोड़ा, ठीक हो बेज हटा दो, बेज हटा दो, इसका मतलब क्या, एक लेंठ इंटु ब्रेथ हटा दो, जो हमने फॉर्स्ट या सेकेंड क्वेशन में किया था ना, तु ताइम्स तुम लेटरल सर्फेस एरिया ले रोगे, ठीक है, जो हमारा 2 इंटु लेश प्लस ब्लस एक बार L इंटु भी, एड कर दो के, that is the formula, ठीक है, for sure question 8 आना ही चाहिए, okay, चलो, question 7 जो consider किया जाता है as a hard question, but I would say it's not a hard question, it's a lengthy question, that's it, कुछ है नहीं, एक बार समझ लो, कुछ है नहीं, लेकिन, हाँ, बहुत बड़ा है, let's see, मुझे शायद तीन बार बोड एरेस करना पड़े, let's see, क्या हो चलो, question पहले पूरा आराम से पढ़ते हैं, समझते हैं, क्या बोल रहे हैं, अभी हमने sweets की बात की, तो फिर से एक बार sweet आ गई, देखो, Shanti sweets stall was placing an order for making cardboard boxes for packing their sweets, ठीक है, चलो, two sizes of boxes were required, the bigger of dimensions, तो क्या करेंगे हम, दो पार्ट्स बना लेते हैं, same चीजे करनी है, दो साइजे के boxes के लिए, यह सब हटा देते हैं, थोड़ी जगे बना देते हैं, बोड पे, so that, बार बार, इरेजना करना पड़े, ओके, चलो, हमारे पास, दो boxes है, एक है, bigger box, ठीक है, एक है, smaller box, चलो, dimensions, नॉट डाउन करते हैं, what are the dimensions, 25, 20, and 5, तीनो है, सेंटिमेटर में, तो प्रावलम नहीं है, चलो, length है, 25 cm, right, breath है, 20 cm, and height है, 5 cm, now you can understand, कि अगर भई, तुम्हें स्वीट पैक करनी है, किसी box में, you will need the total surface area, नहीं box को उपर से खुला छोड सकते हो, नहीं से सो, छोडी नहीं सकते, of course, right, so what do you have to find out, total surface area, come on, find it quickly, so TSA of big box, देखो यह नहीं की formula तो पत्ता ही है, कितनी बार लिखे, जितनी बार सम करते हो, उतनी बार formula लिखना है, right, यह जो एक fix pattern अभी हम डिसकस कर रहे है, इसमें एक भी step miss नहीं करना है, 25 into 20 plus 20 into 5 plus 5 into 25, 25, 2 is a 50, एक 0 लगा, 500, 25 is a 100, 25 is a 125, 25, 2 लगा, 600 plus 1, यानी 725, multiply करो, 5 to the 10, 1 to the 4 plus 1, 5, 7 to the 14, क्या मिल गया हमें, 1450 cm2, ठीक है, हमने ढूंडा, TSA, आगे चले, what are you given, अच्छा चलो, 15, 12 and 5, करेक्ट है, चलो, अब क्या करना है, इसमें भी, we have to take the TSA, TSA, TSA of small box, once again, you will write the formula, place the values, 15 into 12, 12 into 5, 5 into 15, 16, कल सिखाया था, याद करो, 12 फाइजा, 60, 6 कहरी मैं, 12 बन्जा, 12 प्लस 6, 18, 180 आया, 12 फाइजा, तो सीधा होगा, आपका, 60, 15 फाइजा, भी सीधा होगा, 75, एड करो, 180 फ्लस 60, 18 फ्लस 6, 24, तो यह हो गया, आपका, 240, 240 में मिलाना है, 75, तो 75 में से पहले मिला लो, 60, 240 फ्लस 60 हो गया, 300, बाकी बचा, 15, तो इस विल बी, 3, 1, 5, 5 तूजा, 10, 1, 2, 1, 2 प्लस, 1, 3, 3 तूजा, 6, ठीक है, स्मॉलर बॉक्स का, टोटल सर्फेस एरिया हो गया, 630 सेंटिमीटर स्क्वार, ओके, आगे पड़े, चल, What are you given? For all the overlaps, 5% of the total surface area is required, एक्स्ट्रा, देखो, अभी बॉक्स हाथ में है, तो इसका अच्छे से यूज़ कर लेते हैं, क्या होगा, आपको कोई भी बॉक्स जब बनाना है, तो ऐसा नहीं न, कि सिर्फ इतना होगा, ये थोड़ा ऐसे टर्न होगा, और ये थोड़ा इसके उपर जाएगा, इसको हम बोलते हैं, ओवरलैप्स, राइट, दो साइट्स जहां पे एक दुसरे को ओवरलैप कर रही है, तो इस ओवरलैपिंग के लिए क्या होगा, जितनी लाइन्थ है, उससे हमें थोड ऐसा, ज्यादा काड़बोर चाहिए, राइट, कितना ज्यादा चाहिए, 5% of the total surface area So we just have to find out 5% of the TSA, that's it, है कि नहीं, चलो, परसंट देखते ही कुछ बच्चे होते हैं, जो डर जाते हैं, तो पहले तो वो डर ना छोड़ दो, 5% of TSA is equals to क्या होगा, 5% of 1450, परसंट हटाना है, तो लगाओ नीचे, 100 of का होगा, multiplication, and then, 1450, कट गया, क्या होगा, 5, 5s are 25, 2, 5, 4s are 20 plus 2, 22, 2, 5, 1s are 5 plus 2, 7, और 1 है तुहारा point, तो आ जाएगा, 72.5 cm2, यानी कि आपको total cardboard कितना चाहिए, जितना उसका TSA है, और जितना extra लगने वाला है, दोनों को हम करेंगे add, ठीक है, चलो, यह सम में अगर confusion होता है, तो वीडियो दो बार देख लेना, total cardboard required 1450 plus 72.5, राइट, 0.5, 2, 5 plus 7, 2, 1, 4 plus 1, 5, सुब क्या आएगा, 1522.5, या इसको लिख लो, 0.50 cm2, इतना cardboard हमें total चाहिए, same way, यहाँ पर क्या करेंगे हम, 5% of 630, ठीक है, चलो, so, 5% of TSA is equals to 5% of 630, same, percent को हटाओ, 100 लगाओ, off के बदले multiply डालो, एक 0 गया, 5, 3s are 15, 1, 6, 5s are 30, plus 1, 31.5 cm2, इसका मतलब क्या, small cardboard बनाने के लिए, हमें, जो total cardboard चाहिए, that will be equals to 630, plus 31.5, यानी, 0 लगा देते है, यहाँ पर इसका 1, 3 plus 3, 6, और 6, 661.50 cm2, आई बात यहां तक समझ में, क्या था, एक बार quickly, इसका screenshot ले लो, I'll erase this and we will go ahead with the same sum, ठीक है, sum अभी बाकी है, बाकी है, देखो, sweet seller एक है, उसको दो टाइब के boxes बनाने है, bigger and smaller, bigger के dimension दिये थे, उसका यूज करके हमने उसका TA से निकाल दिया, smaller के dimension दिये थे, उसका यूज करके हमने उसका TA से निकाल दिया, आगे क्या बोला, overlapping जहां पे होता है box में, इसके लिए हमें कुछ ज्यादा cardboard चाहिए, कितना ज्यादा चाहिए, जितना total surface area है, उसका 5%, तो हमने क्या किया, TA से हमारा जुथा उसका 5% निकाला, इस case में मिला 72.5, तो उसको हमने add कर दिया 1450 में, तो हमें मिला कि टोटल cardboard, अचाहिए कितना है, एक box के लिए हमें कितना cardboard चाहिए, उसका area, ठीक है, for the bigger box, the same way 5% of 630 निकालके हमें मिला, टोटल कितना cardboard चाहिए हमें, to make the small box, कितना one box, ठीक है, जल्दी से इसका screenshot लो, आगे चलते हैं, चलो, करे आगे, first part हमने complete किया, ठीक है, दोनों केस में हमने, एक एक box बराने के लिए, कितना cardboard चाहिए, वो जूनदा है, ओके, अब आगे पड़ो, actually हमें बनाने कितने boxes है, देखो, क्या बोला है, if the cost of cardboard is rupees 4, for 1000 cm square, find the cost of cardboard required for supplying 250 boxes of each kind, each kind मतलब क्या, अगर एक box का area इतना, तो 250 boxes का area कितना, ठीक है, multiply करेंगे यहाँ पे, याद रखो फिर से, this is our big box, this is our small box, ओके, चल, तो क्या करेंगे हम, area of cardboard for 250 boxes is equals to, कितना होगा, 250 into 1522.50, ठीक है, अच्छा, यहाँ से इसको multiply करना है, तो कर सकते हो, नहीं करना है, तो बाद में भी कर सकते हो, क्या करेंगे, हम यही से कर लेते हैं, चलो, कल, once again, बात हुई थी, अपनी 25 का सीधा table, ट्राइ करो, यहाँ पे point के बाद एक number है, यहाँ पे एक 0 है, दोनों कट जाएगा, तो हमें सिर्फ इस number को 25 से multiply करना है, ओके, चलो, 25 फाइजा, 125 ठीक है, उपर आया 12, 25 टूजा, 50, 50 प्लस 12, 62, उपर आया 6, again 25 टूजा, 50, 50 प्लस 6, 56, उपर आया 5, 25 फाइजा, 125, 125 प्लस 5, 130, 0, उपर आया 13, 25 फाइजा 25, प्लस 13, 35 प्लस 3 याने की 38, कुछ इतना centimeter square मिला, ठीक है, यही चीज़ हम करेंगे, small boxes के लिए, मैं ना पूरा लिख नहीं रहे हो बच्चो, I hope you will write it in your notebook, लिखना है compulsory, area of cardboard for 250 boxes, ठीक है, चलो, is equals to, कितना होगा, 250 into 661, 0.50 centimeter square, यहाँ पे भी लिख देते है, centimeter square, करे multiply, अगेन, इसका point और इसका 0 निकल चाया, ओके, चलो, 25 फाइजा, 125, 12, 25 प्लस 12, यानि 25 प्लस 10, 35, 35 प्लस 2, 37, 3 गया, 25 सिग्जा, 150, 150 प्लस 3, 153, यानि 3, 15 गया, कैरे में, 25 सिग्जा, 150, 150 प्लस 15, यानि 165 centimeter square, मतलब क्या, इतना big boxes के लिए, इतना small boxes के लिए, हमें चाहिए, तो, total cardboard कितना चाहिए, क्या करेंगे हम, दोनों का, plus, right, 3, 8, 0, 6, 2, 5, plus, 1, 6, 5, 3, 7, 5, 5, plus, 5, 10, 1, 2, plus, 1, 3, 7, plus, 3, 10, 1, 6, plus, 1, 7, 7, एक मनिट गडवड की, नहीं ठीक है, 7, plus, 3, 10, 1, 5, plus, 1, 6, 8, plus, 6, 14, 1, 3, plus, 1, 4, 4, plus, 1, 5, right, इतना आया हमारा centimeter square, I hope यहां तक clear है, आगे का part था, वहां तक हमने एक एक box का area रूंडा था, हमें चाहिए, टोटल 250 box, तो हमने big box के area को 250 से multiply किया, small box के area को भी 250 से multiply किया, दोनों का जो अलग-अलग area मिला, दोनों को हमने plus किया, ठीक है, तो इतना हमें total cardboard चाहिए, अब हमें करना क्या है, अब हमें चाहिए उसकी cost, क्या दिया है, meter square या centimeter square, चलो, अब तो easy हो गया का, क्या करोगे last, cost of thousand centimeter square is equals to rupees 4, then cost of, कितना है, 5,46,000 centimeter square is equals to dash, cross multiplication करेंगे, ठीक है, upon thousand, 0 तो आपके cut गए, बच्चा क्या, 5,46 into 4, let's see, 6 forza, 24, 2, 4 forza 16 plus 2, 18, 1, 5 forza 20, 20 plus 1, 21, answer आया, आपका, rupees 2184, right, words में लिखोगे, of course, compulsory, अचा, इसको में रेस कर लेकते हूँ, एक मेंट रुको, आगे लिखा हूँ आया, आपका, चलो, so finally, your answer is, total cost of cardboard is equals to rupees 2184, okay, and we are done with your sum number 7, इतना hard नहीं है, जितना इस पे हाइप बनाया जाता है, ठीक है, एक बार समझ लो, आराम से पूरा वीडियो फिर से देख लो, नहीं समझ आता है, तो दूसरी बार देखोगे, पक्का समझ आ जाएगा, ठीक है, so here we are done with our exercise 13.1, see you soon with exercise 13.2, ठीक है, में इस नहीं करने है, तो जल्दी से subscribe कर लो, bell icon पे, कर लो एक बार है ना, तो मिल जाएगा, जब भी नया वीडियो अपलोड होगा, because वीडियो बहुत जल्दी जल्दी अपलोड होने वाले है, ठीक है, so use your vacation, complete this easy-peasy chapter, and stay tuned, have a nice day.